Hey guys, welcome back my YouTube channel और मैं हूँ रुचि। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा टॉनिक, एक ऐसा ऑयल जो कि आपके बालों को काला भी करेगा और झड़ने से रोकेगा भी। बट यही बाल अगर झड़ने लग जाएं और असमय सफ़ेद होने लग जाए तो हमारा आत्मविश्वास जो होता है वो कहीं ना कहीं कम होने लगता है। तो फ्रेंड्स, बालों को असमय पकने नहीं देना है और बालों को स्ट्रेंथ करना है, लंबा करना है, मजबूत करना है, झड़ना भी नहीं है। तो उसके लिए मैं आपके साथ एक बहुत ही सिंपल एंड इजी सी रेसिपी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस, मैंने यहाँ पे लिया है एक प्लास्टिक का बाउल। आप कोई भी कंटेनर इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि हमें इसे इन्फ्यूज़ करके बनाना है, हमें इसे गैस पे नहीं बनाना है। इन्फ्यूज़ करने का तरीका बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इजी है। इसके बाद यहाँ पे पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है कलौंजी। कलौंजी जिसको मैंने बहुत ही अच्छे महीन बारीक पीस लिया है। आपको ध्यान रखना है, आपको बिल्कुल पाउडर फॉर्म बनाना है, बिल्कुल महीन इसको पाउडर करना है। इसके बाद यहाँ पे मैं ऐड करूँगी कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल। अरंडी का तेल जो होता है वो आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। बालों की रिग्रोथिंग के लिए, बालों की ग्रोथ के लिए और बालों में अगर डैमेज हो गए हैं, बाल रूखे हुए हैं, फ्रीजी हो गए हैं, तो उसको रिपेयर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल की कंसिस्टेंसी जो होती है, कंसिस्टेंसी जो होती है वो बहुत थिक होती है। तो वन स्पून मैंने यहाँ पे कैस्टर ऑयल लिया है एंड इसको डाइल्यूट किए बिना नहीं अप्लाई करना चाहिए। तो आप लोग भी कभी ऐसा मत कीजिएगा कि डायरेक्ट इसको अप्लाई कर लीजिए। इसे हमेशा किसी अनदर ऑयल के साथ जो कि आप यूज़ करते हो उसको मिला करके इसको इस्तेमाल कीजिएगा। तो अनदर ऑयल के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल यानी बादाम का तेल, जिसमें vitamin, calcium, magnesium, copper, folic acids जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो कि असमय आपके सफ़ेद हो रहे बालों को पकने से रोकते हैं, बालों का झड़ना कम करते हैं, बालों को मजबूती देते हैं, स्कैल्प स्ट्रेंथ करते हैं, स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। तो इस तरीके से इन सबको मिला लेना है। कलौंजी जो हमारे बालों को काला करती है, साथ ही साथ हमारे बालों को एक जो मजबूती होती है वो प्रदान करती है। कलौंजी से आप अपने बालों को बहुत ही तेज़ी से काला कर सकते हैं एंड कैस्टर ऑयल और इससे अपने बालों को बहुत तेज़ी से झड़ना रोक सकते हैं और लंबा कर सकते हैं। और आलमंड ऑयल आपके बालों को जो सफ़ेद हो रहे हैं बाल हैं असमय, उनको पकने से रोकता है। तो ये two in one magical oil है, इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। आपके बाल तीन दिनों के अंदर झड़ने बंद हो जाएंगे डेफिनेटली और काले होने स्टार्ट हो जाएंगे आपके बाल। तो इसको लगाने का तरीका बहुत सिंपल है, आपको हैंड में लेना है और स्कैल्प पे लगा लेना है। एंड सॉरी गाइज, मैं यहाँ पे आपको नहीं बता पा रही हूँ कि ये हैंड पे कैसे लगाते हैं, because already मैंने ऑयलिंग की हुई है, इसलिए नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो इस तरीके से आपको लेना है हैंड में और अपने बालों में लगा के सो जाना है। तो हीट नहीं किया है तो हीट करने का तरीका ये है, जब भी आप इसको रात में अप्लाई करें तो इसको गैस पे हल्का सा गुनगुना कर लें तब करें। दिन में लगा रहे हो तो आप बाहर धूप में रख दीजिए तब लगाइए, लेकिन जब भी इसको अप्लाई कीजिए तो थोड़ा सा हीट करके यानी गुनगुना करके तभी इसको अप्लाई कीजिए। तो आप देखेंगे तीन दिनों के अंदर आपके बाल डेफिनेटली झड़ने बंद हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको इसे करना है। आप इसको लंबे समय में के लिए भी बना के रख सकते हैं। ओवरऑल वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को। चलिए फिर से मिलते हैं एक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.